अच्छा सुनो भाई लोग सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी जरूर बजा देना मेरे वीडियो जब ऑनलाइन आए ना तो आपके भी फोन की घंटी बज जाए दोस्तों आज इंडिया में रेड्मी 812 को लांच कर दिया गया जो कि स्राउमी के तरफ से आने वाला इस साल 2020 का पहला बजट स्रीज फोन है इसके बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ क्या आपको इस फोन में देखने को मिल ला है मैं वैसे अगर इस फोन को compare करो realme c3 से जो कि कुछ दिन पहले भी लांच हुआ है realme के दरफ से उनका पहला बजट स्रीज फोन तो यहां पर कुछ कमिया मुझे realme c3 में लगी तो कुछ बहतर मुझे redmi 8a dual में लगा अगर price के recording compare करे तो यहां पर रेड्मी 8a dual को purchase करना चाहूंगा लेकिन अकर प्रोसेसर से compare करे तो मैं यहां पर purchase करना चाहूंगा realme c3 को क्यों मैं आपको इस वीडियो में बताता हूं मैं शुरू में दोनों की comparison बताता हूं उसके रेड्मी 8a की features मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले बात करते हैं प्रो प्रोसेसर इस्तमाल किया गया मीडिया टेक हीलों जी सेवेंटी प्रोसेसर जो कि अपने हिसाब से gaming के मामले में सबसे बैतरीन प्रोसेसर है और आपकी फोन की जो capability है वो काफी ज्यादा जो है हाई रहेगी अगर compare करे Qualcomm Snapdragon 439 से तो यहां पर आप गेम के लिए फोन लेना च अब चले बात करते हैं इस फोन की रेडमी एक फीचर के बारे में तो यहां पर सबसे पहले हम बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में तो 6.22 इंच का आपको HD स्क्रीन देखने को मिलेगा जिसको protection देने के लिए प्राइस जो भी चीज आप ने गूगल लेंस की मदद से जो है इसके अप सज कर सकते हैं जो कि यह काफी अच्छी और यूनिक फीचर एड की गई है उसके बात ऑपरेटिंग सिस्टेम के बारे मात कर लेते हैं रेडमी एटे डूल में तो आपको लेटेस्ट नेलें इसके इससे क्यों मिलेंगे अर्जय अगल्रा कैमेरा सिकते है ऐफको एक नौश भी देखने को मिलेगा। पिछले पीचल्ट की बारे में बात करते तो ठाइट्न mbTV सयंचर के लिए आपको दिया गया है जो कि आपको दो आघॉ Director चामरें बात कर लेते हैं गया तो आपको 5000 एमेज का बैटरी दी गई है जो कि आपको Realme C3 में भी दिया गया है लेकिन यहां पर खास चीज यह है कि Realme C3 में आपको Fast Charger का Option नहीं दिया जा रहा था लेकिन आपको यहां पर Redmi 8A Dual में आपको 18W का Fast Charger दिया जाए रहा है उसका connectivity के बात कर लेते हैं USB-C दी गई है लेकिन आपको Realme C3 में जो है नॉर्माल आपको USB सपोर्ट देखने को मिला है तो यहां पर यहां connectivity भी इन्हांस की गई है इसी Redmi 8A Dual में उसके 3.5 mm का headphone jack भी इसी Redmi 8A में available है अब उसके बात कर लेते हैं Redmi 8A की internet space के बारे में तो यहां पर दो storage variant आपको देखने को मिलेंगे 2GB 32GB और 3GB 32GB लेकिन यहां पर यूनिक चीज़ जो है मुझे अच्छी लगी कि price जो है प्राइस तो काफी अच्छी है लेकिन प्राइस कुछ अलग आपको दिखाए गया है मतलब अगर आप 2GB 32GB लेना चाहते तो उसकी प्राइस अपको 6400 होगी और जो आप 3GB 32GB लेना चाहते तो उसकी प्राइस जे 6999 रुपीज होगी और इस लेना चाहते हैं बजट स्रीज में तो रियल में सी 3 बहतर है आपके लिए नहीं अगर आपको सबकुछ एक पैकेज में आपको लेना है मतलब कि ठीक ठाक लेना है तो रेड्मी 8a डूल जो है आपके लिए बहतर है वैसे आपका इस फोन के बारे में क्या कहना है डेड्मी 8 मेंतले ट्रांच करने के डेड्मी ऑर पूदक्ट लॉंज किया है नहीं पर नहीं आपको अप्सन का मिलेगा यहाँप क्यों हुलेगा दोंगको मायकरी येश्प्रक्स जो की पहले चलता था पहले वाले फोन्स में उनको चार्ज करने के लिए और एक USB-C जो अभी के फोन्स लांच हो रहे उनको चार्ज करने के लिए अलग-अलग आपको पोर्ट एवलेबल होंगे अब उसके बाद प्राइस के बारें बात कर लेते हैं तो यहां पे आपको 10,000 प्राइस सबसे बहतर है तब आपका इन power wings के बारे में क्या कहना है मुझे नीचे comment करके जरूर बताएगा I hope कि इस वीडियो को यहां तक अगर आप देख लिए तो like कर दीजिए अब तक हमारे इस चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe करके notification bell icon प्रेस कर दीजिए मैं इसी तरह की जो smartphone और technology से related जो भी वीडियोच है इस चैनल पर आपके लिए लाता रहूंगा इस वीडियो को जादा सी जादा share कीजिए आप से मिलते हैं अगले ऐसे ही next वीडियो में बने रही है हमारी इस चैनल के साथ और support कीजिए आपकी अपनी technical remedy family को